दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, Bihar Udyami Yojana के लिए तेईस चौबीस के लिए आवेदन भी हुई थी और इसका चयन सूची भी जारी कर दिया गया है। अब यहाँ पर आपके मन में कई सारे प्रश्न हैं और कई सारे आपके डाउट हैं, उन तमाम डाउट को हम क्लियर करने आए हैं। वीडियो को आप पूरा देखिएगा, हर एक जानकारी को हम आपको बताएंगे। जैसे समझेंगे कि जिन लोगों को Bihar Udyami Yojana में जो चयन सूची आई है, उस चयन सूची में अगर उनका नाम आ चुका है तो नाम आने के बाद की आगे की क्या प्रक्रिया है। जिन कैंडिडेट का नाम नहीं आया है, दूसरा केस ये हो सकता है, तो उनको अब क्या करना है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि मेरा नाम नहीं आया, इसका द्वितीय मेरिट लिस्ट भी आएगा या द्वितीय चयन सूची भी आएगा, इसके बारे में बताइए। साथ ही साथ बात करेंगे जो फर्स्ट जो इनका लिस्ट आया है, जिनमें जो लोग चयनित हुए हैं उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लगेंगे। इसके अलावा समझेंगे कि ये जो पैसा है अब आपको कैसे मिलेगा, उसकी जानकारी हम बताएंगे। उसके अलावा भी अन्य कई सारी जानकारी हम नोटिफिकेशन के जरिए आपको बताएंगे, जिससे आपको पूरी डाउट और कंफ्यूजन आपका पूरा दूर हो पाएगा और सारा डाउट भी आप क्लियर कर पाएंगे। पहले आपको बता दें, उद्योग विभाग ने नोटिफिकेशन अपने Website पर जब आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर जारी किया है। आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने इनका नोटिफिकेशन डाउनलोड होकर आएगा, चूँकि आवश्यक सूचना में आप देखेंगे क्लियर इसमें बताया गया है कि दिनांक तीन दस दो हज़ार तेईस के जो मुख्यमंत्री उद्यमी योजना अंतर्गत जो वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए जो इनका आवेदन चली थी, सभी कैटेगरी का औपबंधिक रूप से इसका जो चयन सूची जारी किया गया है उसको लेकर बताया गया। अब देखिए, जिन लोगों का भी इसमें चयन हुआ है उन तमाम लोगों को कागजात जो है अब जांच प्रक्रिया चलेगी, जिसे आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के नाम से जानते होंगे। इसमें बताया गया है कि किसी भी प्रकार की अगर आप जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इसमें अगर आपका डॉक्यूमेंट गलत पाया जाता है तो वैसे स्थिति में आपकी जो इसमें उम्मीदवारिता है, मतलब कि आपकी जो लिस्ट में नाम है उसे रद्द किया जाएगा, इसकी जानकारी दिया गया है। आपको बता दें, अगर आपका रद्द होता है तो वैसे स्थिति में आपके स्थान पर किन लोगों का चयन होगा वो भी आपके मन में चल रहे होंगे। तो इसके लिए बताया गया है कि जिन लोगों का अगर रद्द होता है उस स्थिति में मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के लिए राज्य सरकार आवेदन प्रक्रिया पाँच तारीख से आरंभ कर रही है, तो उन लोगों का उस पर चयन प्रक्रिया किया जाएगा। तो ये आपका पहला जो डाउट है क्लियर हुआ होगा कि चयन होने के बाद आपको क्या करना है। अब दूसरा डाउट आपका क्लियर करते हैं कि जिन लोगों का इसमें जो नाम नहीं आया है चयन सूची में, इनको क्या करना है। तो देखिए, अब आपका द्वितीय जो चयन सूची है वो जारी नहीं होगा। अब आपको फिर से अगले साल आवेदन करने का मौका मिलेगा, आप फिर से आवेदन कर लीजिएगा। जिन लोगों का चयन सूची में नाम आ जाता है उन लोगों का दोबारा आवेदन नहीं होता है, लेकिन जिनका नाम आ नहीं आया है उन लोगों को अब अगले साल ही मौका मिलेगा, क्योंकि साल में एक बार ही पोर्टल खुलता है Bihar Udyami Yojana के लिए, जिसके लिए आवेदन प्रक्रिया आप कर सकते हैं। समझते हैं कि इसके लिए जब आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो इसमें क्या-क्या लगेगा। तो देखिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जब जो जो डॉक्यूमेंट आपने ऑनलाइन सबमिट किया है वो सभी डॉक्यूमेंट आपको देना जरूरी है, इसका ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ जब इनके नोटिफिकेशन को आप पढ़ेंगे, पुराने वाले भी नोटिफिकेशन में इसकी जानकारी दिया था। इसमें दो तीन डॉक्यूमेंट आपकी बढ़ जाती है और डॉक्यूमेंट क्या क्या है तो समझ लीजिए। जो आपकी जो जीएसटी होता है वो जीएसटी आपके बिजनेस के नाम से होनी चाहिए। उसके अलावा आपके जो करेंट अकाउंट है वो करेंट अकाउंट भी आप, आपके बिजनेस के नाम से होनी चाहिए। और इसके अलावा जो भी आप मशीन खरीदेंगे अपने उद्योग के लिए या अपने कारोबार के लिए, वो सभी जो आपके मशीन का बिल होगा वो जीएसटी वाले बिल होना चाहिए। ये नहीं कि आप नॉर्मल बिल कटवा लेंगे तो ये मान्य नहीं होगा। इसकी जानकारी बताया गया तभी आपको अगली भुगतान आपको की जाएगी, ये आप समझ लीजिए। अब अगला जो आपके मन में ये भी डाउट है कि इसमें जो पैसा है वो कैसे मिलता है, इसके बारे में बताइए। देखिए पैसा कैसे मिलता है इसके लिए नोटिफिकेशन में पहले ही क्लियर किया गया था। यहाँ पर दो नंबर पॉइंट को पढ़ेंगे तो बताया गया कि मुख्यमंत्री उद्यमी योजना अंतर्गत अंतिम रूप से चयनित जो आवेदक होंगे उसको प्रथम किस्त के रूप में डेढ़ लाख रुपए उन्हें दिया जाएगा। इन डेढ़ लाख रुपए से आपको सबसे पहला काम करना होगा कि आपको कार्यस्थल जहां आप मान लीजिए आप रोजगार करेंगे, जहां भी उद्योग करेंगे, उसको तैयार करना होगा, जिसमें आपको बिजली के कनेक्शन, अग्निशामक जो भी यंत्र है, सुरक्षा उपकरण जो भी होता है, इसके अलावा जो इंटीरियर उनका बनाने का काम होता है, ये सब के लिए आपको डेढ़ लाख रुपया मिलता है। इससे आप वो सारे काम को कर सकते हैं। प्रथम किस्त की उपयोगिता समय सीमा जो है साठ दिनों का अंदर में है। साठ दिनों तक आपको ये सारी प्रक्रिया को कर लेनी होगी। उसके पश्चात आपको द्वितीय किस्त के रूप में मशीन खरीदने के लिए ये राशि आपको मिलेगी। मशीन खरीदने के लिए आपको हमने बताया कि आपके जीएसटी वाले बिल होने चाहिए। अगर ये बिल आप प्रस्तुत नहीं करते हैं मशीन खरीदने के लिए, अगर आपको राशि मिल जाती है तो ये पैसा आपसे वापस भी ले लिया जाता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। विभाग आप किसी न किसी प्रकार से कार्रवाई कर कर आपसे वो जो राशि है जो आपने लिया है गलत रूप से, तो वो वापस आपको कर देनी होगी। क्योंकि यहाँ पर आप तीन नंबर पॉइंट को पढ़ेंगे तो योजना अंतर्गत लाभुकों को प्रत्येक किस्त की राशि उपलब्ध कराने के साठ दिनों के अंदर व्यय जो भी आपने किया है, जो खर्चा आपने किया है, उन तमाम खर्चे का जो प्रमाण पत्र है उद्योग विभाग के जो पोर्टल है इस पर अनिवार्य रूप से आपको अपलोड करना होगा। अन्यथा बताया गया कि राशि की वापसी की कार्रवाई की जाएगी, ये यहाँ पर क्लियर बता दिया गया है। अब यहाँ पर समझिए, अभी आपने इसमें अगर शॉर्ट लिस्टेड हो चुका है तो आप अपने मोबाइल और ईमेल दोनों को आप चेक करेंगे। वहाँ पर आपको एक हफ्ते से लेकर पंद्रह दिनों के अंदर में एक ईमेल या एक मैसेज आएगा जिसमें आपको जानकारी मिल जाएगी कि आपको कहाँ जाना है, या इसके लिए आपको उद्योग विभाग पटना या आपके जो जिला के जो ऑफिस है वहाँ से भी कॉल आ सकता है इसको लेकर कि आपको अपने डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन करवाने इस जगह पे आना है। तो उसमें ऑनलाइन वाले जितने भी डॉक्यूमेंट है उन तमाम डॉक्यूमेंट को ले जाना और उनके द्वारा भी बता दिया जाएगा कि आपका जो भी उद्योग है उसका नामांकन आपने जो भी किया है उस नाम से आप जीएसटी बनवा लीजिए, उस नाम से आप करेंट अकाउंट बनवा लीजिए। आपको यहाँ पर समय मिलेगा, 10 से 15 दिनों का मौका मिलेगा कि इतने दिनों में आप अपने सभी डॉक्यूमेंट को रेडी कर लीजिए और हमारे कार्यालय आइए, जहाँ भी उनके द्वारा आपको बुलाया जाएगा उस कार्यालय में जाकर डॉक्यूमेंट को आपको सबमिट करना होगा। उसके बाद आपको एक ट्रेनिंग दी जाएगी। ट्रेनिंग अवधि जैसे ही ख़त्म आप करेंगे फिर आपकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो है डेढ़ लाख रुपए की वो आपको भेज दी जाएगी। उससे आप अपने उद्योग लगाने के लिए जो भी इंटीरियर हुआ या जो भी कार्यस्थल हुआ, बिजली कनेक्शन हुआ, ये सब काम करेंगे। फिर उसके बाद आपके सेकेंड इंस्टॉलमेंट मिलेगी, उससे आप अपने मशीन को खरीदेंगे, बाकी फिर थर्ड इंस्टॉलमेंट आपको दे दी जाएगी। तो ये आपकी ओवरऑल प्रक्रिया होने वाली है। जिन लोगों का चयन हो चुका है उन तमाम लोगों को आ, हमारे तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं और जिन लोगों का चयन नहीं हो पाया है उनको निराश नहीं होना है, क्योंकि हर साल आपको मौका मिलता है। आप अगले साल ज़रूर इसके लिए अप्लाई कर कर इसमें आप जो है एक बार फिर से अपना आवेदन करिएगा। हो सकता है अगले साल आपकी आवेदन इसमें स्वीकार किया जाए और आपको इसका राशि मिल पाए। अभी तक आपने इसका लिस्ट नहीं देखा है तो online update S T M dot in पर Bihar Udyami Yojana का जो लिस्ट है हमने उपलब्ध करा दिया है। यहाँ पर आकर आप अपने कैटेगरी के अनुसार जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसका जो लिस्ट है डाउनलोड कर कर आप उसमें नाम देख सकते हैं। धन्यवाद।